Hello everyone, now we are the first ever YouTube channel to have 100 tricks for NEET and JEE। तो ज़रूर एक बार चेकआउट कर लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगी, उस पर क्लिक करके ज़रूर एक बार देख लीजिए। In this video we are going to discuss about ionic equilibrium. तो ये सारे टॉपिक्स होने वाले हैं जो मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूँ। एक एक चीज़ें हम डिटेल में बात करेंगे तो शायद आपको जो भी क्लेरिफिकेशन चाहिए होगा टॉपिक रिलेटेड वो आपको पूरे वीडियो में मिल जाएगा। अगर हम लोग बात करते हैं एसिड बेस equllibrium का, ठीक है, तो क्वेश्चंस कैसे पूछे जा सकते हैं आपके लिए, देखिए ध्यान से। Find the pH of that 0.1 molar Cl, देखिए C, C C L three C double O H और यहाँ पे के ए वैल्यू उसकी दे दी गई है and 0.1 molar of acetic acid that is C S three C double O H और उसके भी के ए वैल्यू आपको दे दी गई है। याद रखिएगा जहाँ पे भी आपको के ए वैल्यू दिया जाए that means that is a weak acid. अगर के ए वैल्यू नहीं दिया रहता है तो समझ जाइए वो स्ट्रॉन्ग एसिड आपको दिया गया है, ठीक है। तो ये क्लैरिफिकेशन अपने दिमाग में रखिएगा। अगर हम लोग बात करते हैं C C L three C double O H को, तो वो कैसे डिसोशिएट होगा, that will be C C L three C double O minus और एच प्लस में डिसोशिएट होगा, ठीक है। यहाँ पे आपको इनिशियली कंसंट्रेशन दे दिया गया था कितना, 0.1 मोलर, तो हम लोग रख लेंगे यहाँ पे 0.1 molar for C C C L three C double O H at time T is equal to 0। अगर time T is equal to T हम लोग बात करते हैं तो समझिए ये एक्स मोल बन रहा है, ये भी एक्स मोल बन रहा है, तो इसमें से ही बन रहा है, तो इसमें से माइनस कर दीजिए आप, एक्स मोल बन रहा है तो that is 0.1 minus x हो जाएगा। यहाँ तक आपको क्लियर होना चाहिए। नेक्स्ट हम लोग उठाते हैं जो हमारा दूसरा वीक एसिड दिया गया है C, that is acetic acid. अगर हम लोग बात करते हैं एसिटिक एसिड का तो ये कैसे डिसोशिएट होगा, that is C S three C double O minus plus H plus, ठीक है। इनिशियली इसका भी कंसंट्रेशन आपको 0.1 मोलर ही दिया गया था, तो T is equal to 0.1 आपने कंसंट्रेशन रख लिया। अगर मैं बात करता हूँ T is equal to 0, T is equal to T, तो क्या होगा, जैसे कि मैंने आपको बताया यहाँ पे हम सोच रहे थे एक्स बन रहा है, तो यहाँ समझ लीजिए आपका वाई बन रहा है। और जब वाई बन रहा है तो ये नॉर्मल सी बात है, जब वाई बन रहा है तो इसमें से ही बन रहा होगा, तो माइनस वाई इसमें कर दीजिए, तो आपका ये कंसंट्रेशन क्या मिलेगा, that is 0.1 minus Y. यहाँ तक क्लियर होगा आई थिंक, ठीक है। फिर एक बात आती है क्या, एक दिमाग में क्या आएगा कि ये दोनों चीज़ एक ही बीकर के अंदर मिक्स किया गया है। जब दोनों चीज़ एक ही बीकर के अंदर मिक्स किया गया है तो H plus की कंसंट्रेशन चेंज थोड़ी होगी, वो तो सेम होगा। मतलब आपने x लिया था तो उसके साथ y को प्लस कर दीजिए, y लिया तो उसके साथ x प्लस कर दीजिए, मतलब हमारा H plus की कंसंट्रेशन x प्लस y दोनों का मिलके ही मिलेगा। ये चीज़ अपने दिमाग में रखिएगा, ठीक है। अब नॉर्मल हम लोग सिंपल सा जो हमारा फॉर्मूला होता है प्रोडक्ट अपॉन रिएक्टेंट वो कर लेते हैं, ठीक है।
तो ये हमारा के ए की वैल्यू दे दी गई थी हमें initially, first for K A दे दिया गया था, ठीक है, that is seven into ten raised to power minus five. हमने क्या रखा प्रोडक्ट, तो प्रोडक्ट हमारा x upon x, x plus y, और यहाँ पे क्या था that is zero point one minus x. Remember this, यहाँ पे एक चीज़ आपको याद रखनी है, क्योंकि यहाँ ten raised to power minus five है, बहुत छोटी वैल्यू है, तो हम लोग यहाँ पे एक्स को नेग्लेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो हमारा क्या वैल्यू निकलेगा, ध्यान से देखिए, that is x into x क्या हो जाएगा, ये हमने पूरा ले लिया है, ठीक है, ये जो 0.1 है इसके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो that is ten raised to power minus six बन जाएगा, और इसको हमने सपोज किया एज एन इक्वेशन 1। समझ गए ये चीज़? ओके, यही चीज़ अगर हम लोग सेकंड के लिए बात करते हैं, सेम वैसे ही हो जाएगा, that is y plus y x plus y, ठीक है, और यहाँ पे आप डिवाइड कैसे कर दोगे 0.1 माइनस एक्स से, हमें वैल्यू क्या दी दी यहाँ पे आपको के ए की वैल्यू दे दी गई थी, हमने यहाँ पे पुट ऑन कर लिया that is value two into ten raised to power minus five. As मैंने आपको बताया ten raised to power minus five is very much low value, तो आपको वाई की वैल्यू नेग्लेक्ट कर सकते हो। लास्ट में मैं इसका रीज़न भी बताऊंगा सब कुछ चीज़ें, ठीक है। यहाँ पे आप इसको कट आउट कर देते हो, तो हमें जो सेकेंड इक्वेशन मिलेगा that will be this one. तो हमें यहाँ पे दो इक्वेशंस मिल चुके हैं, ठीक है। क्या करना है आपको, add these first equation and second equation जो हमें मिला है, क्योंकि ये सेम बीकर के अंदर हो रहा है, तो हमें जो भी प्रॉपर्टीज़ मिलने चाहिए वो दोनों एक ही बीकर के अंदर होनी चाहिए, इसलिए हम लोग यहाँ पे एडिशन कर रहे हैं। समझ के ये चीज़ तो क्लियर आउट हो चुका होगा। कैसे ऐड करोगे यहाँ पे, सिंपली जो हमारा पहला था डेट इज एक्स इंटू, हमें क्या मिला था x into x plus y, तो हमने यहाँ पे लिखा आउट लिख कर लिया। ऐसे ही यहीं पे हमें दूसरा क्या मिला था y plus x plus y, तो हमने उसको भी यहाँ पे लिख लिया है। एंड साथ में ये देख लीजिए that is seven into two क्या हो जाएगा, प्लस करना था हमें, तो सेवन और प्लस टू क्या हो जाएगा nine into ten raised to power minus six. समझ गए? तो ये चीज़ क्लियर आउट हो चुका होगा शायद आपको। अगर इसको सॉल्व, यहाँ पे अगर आप x प्लस वाई को कॉमन निकाल लेते हो तो आपके पास ये मिलेगा that is x plus y x plus y, और यहाँ पे ये वैल्यूज मिल जाती है। अगर आप इसको मल्टीप्लाई करते हो तो एक्स प्लस वाई स्क्वायर बन जाएगा। इसको सॉल्व करते हो तो आपको एक्स प्लस वाई की वैल्यू मिलेगी that is three into ten raised to power minus three, ठीक है। यहाँ पे क्लियर हो गया। अब ये एक्स प्लस वाई है क्या, ये अपने के दिमाग में आनी चाहिए। एक्स प्लस वाई हमने क्या रखा था, एच प्लस की कंसंट्रेशन। क्यों? क्योंकि हमें क्या फाइंड करना था, पीएच। अब क्लियर आउट हो रहा होगा शायद आपके दिमाग में आ चुका होगा वैल्यू सब कुछ अच्छे से। तो ये हमें एच प्लस की कंसंट्रेशन की वैल्यू मिल गई है। अब आपको पता है pH is equal to minus log H plus concentration, तो यहाँ पे हमने इसको पुट ऑन कर लिया वैल्यूज़ को। इसको अगर आप सॉल्व करते हो तो क्या निकलेगा, इसको सॉल्व करोगे तो लॉग थ्री का लॉग हो जाएगा and ten raised power minus three का भी लॉग ले लिया जाएगा। तो आप नॉर्मल अगर आप NEET के एस्पिरेंट हो तो यहाँ पे मैं क्लियर आउट कर देता हूँ, ध्यान से देख लीजिए। Log of ten raised power minus three क्या होता है, that is three into three log to the base ten, ठीक है। तो इसको हम लोग कंसिडर करेंगे एज एन थ्री और यहाँ पे जो वैल्यूज थी इसको अगर आप सॉल्व करते हो तो आपको आंसर मिल जाएगा that is two point five two. तो ये जो आपको मिला है that is P H of two point five two. I think यहाँ पे क्लियर आउट हो चुका होगा कि कैसे हमने फर्स्ट क्वेश्चन सॉल्व किया है फ्रॉम एसिड बेस के पॉइंट ऑफ व्यू से पीएच कैसे सॉल्व करना था वो, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं मल्टी स्टेज आयोनाइजेशन। इससे रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ठीक है। ये सिलेबस में दिया गया है पॉइंट, पर बहुत सारे स्टूडेंट इसको छोड़ देते हैं। क्यों? क्योंकि ये कंफ्यूजिंग लगता है, उनको लगता है कि हार्ड होता है, इस पॉइंट को छोड़ देते हैं। तो ये मैं क्वेश्चन को ऐसा उठा रहा हूँ जो मैक्सिमम आपको पूछा जा सकता है, वैसा हार्ड क्वेश्चन उठाया हूँ। जल्दी जल्दी इजीली मैं आपको समझा दूंगा, तो पूरा एंड तक जरूर देखने की ट्राई करना, छोड़ के मत जाना वीडियो, ठीक है। हम लोग सेकंड क्वेश्चन बात करते हैं। Find the pH of 0.1 molar of H three P O three दिया गया है and that is an poly atomic acid. याद रखिएगा, सिंपल इतनी याद रखिए, दैट इज पॉली एसिड, ठीक है। रीजंस क्या है मैं बताऊंगा आगे। गिवन एज के ए की वैल्यू यहाँ पे दे दी गई है, के टू की वैल्यू दे दी गई है और यहाँ पे के ए थ्री की वैल्यू आपको दे दी गई है। अगर सॉल्यूशन हम लोग करने जाते हैं तो H three P O three पहले आयोनाइज किस में होगा, डिसोशिएट किस में होगा, H two P O four minus और एच प्लस इसमें से बाहर निकल जाएगा। इनिशियली अगर T is equal to zero की मैं बात करूं, कंसंट्रेशन आपको क्या दिया गया था, पॉइंट वन मोलर, तो आपने यहाँ पे रख लिया पॉइंट वन मोलर, सिंपल सा है। अगर ये चीज़ मैं बात करता हूँ T is equal to T, तो इसमें से समझिए आपको एक्स वैल्यू मिल रही है, ठीक है। एक्स कैसे बन रहा है प्रोडक्ट, क्योंकि इसमें से आपका जा रहा है तो माइनस कर लीजिए इसमें से एक्स, और यहाँ पे भी एक्स, ठीक है, उसको नेग्लेक्ट कीजिए, मैं बाद में समझाता हूँ वो चीज़। देन हमें ये बात कर लिया, हम फॉर के ए के लिए हमने बात किया। अगर यही के ए टू के लिए बात करना है, मतलब वो वापस डिसोशिएट हो रहा है, तो ये जो हमें मिला है इसको वापस डिसोशिएट करना है, तो कैसे करोगे, इसमें से एक और एच बाहर निकाल दीजिए और आपके पास क्या बनेगा, that is H P O four minus two, ठीक है। पहले माइनस वन था, यहाँ पे माइनस टू किया हमने और एच प्लस जो था वापस एक बार बाहर निकल गया। सेम चीज़ें करनी है, इसकी वैल्यू क्या दी गई थी initially T is equal to zero, हमें पास क्या था, एक्स था। हमें क्या करना है, यहाँ हम सपोज करते हैं कि यहाँ पे ये वाई बन रहा है time T is equal to T, ठीक है, ये दोनों वाई बन रहे हैं तो इसमें से वाई को माइनस कर दीजिए। नेक्स्ट सिंपल सी पता है, थर्ड टाइम वो डिसोशिएट हो रहा है। थर्ड टाइम कैसे डिसोशिएट करोगे, ये जो आपके पास है इसमें से एक बार एच वापस निकाल दीजिए, ठीक है। इसमें से अगर हम लोग एच को बाहर निकालते हैं तो आपके पास क्या मिलेगा, P O four minus three, ठीक है। सिंपल सा लॉजिक है, दिमाग में आया ये चीज़।
और इसकी वैल्यू आपने क्या रखा था initially, y t is equal to zero पे। ये चीज़ मैं बात करता हूँ t is equal to T पे, तो हम सोचते हैं z बन रहा है तो इसमें से z को माइनस कर दीजिए, ठीक है। अब ये जब सारी चीज़ें जो हो रही हैं वो एक ही बीकर के अंदर हो रही हैं, जैसे पिछला क्वेश्चन हम लोग देख के आ चुके हैं, वहाँ पे भी हम लोग के ए और के टू दोनों के लिए कर रहे थे, यहाँ पे भी वैसे ही हो रहा है, तीन चीज़ें दी गई हैं पर क्या हो रहा है, एक ही बीकर के अंदर हो रहा है। जब एक ही बीकर के अंदर हो रहा है तो H प्लस की कंसंट्रेशन जो होगी वो तीनों का प्लस होगा, मतलब x plus y plus z होगा, यहाँ पे भी x plus y plus z होगा, यहाँ पे भी x plus y plus z होगा, क्योंकि एसिड की प्रॉपर्टी थोड़ी चेंज होगी, एक ही बीकर के अंदर है। ये चीज़ समझ रहे हो शायद, क्लियर हो चुका होगा ये चीज़ आपके दिमाग में, समझ गए? ओके, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन में। नेक्स्ट क्या करना है, वही जो हमने पिछले क्वेश्चन में किया था कि ए की वैल्यूज आपको दी गई हैं, जस्ट फॉर्मूला पे पुट ऑन कीजिए कि ये आपके पास था, प्रोडक्ट अपॉन रिएक्टेंट हमने कर लिया। प्रोडक्ट अपॉन रिएक्टेंट क्या मतलब, यहाँ पे x plus x plus y plus z upon zero point one minus x किया हमने। जैसे कि मैं पीछे सिखा के आ चुका हूँ आपको, यहाँ पे हम नेगलेक्ट किसको करेंगे, x एंड वाई को नेगलेक्ट करेंगे, मतलब यहाँ पे y एंड z को नेगलेक्ट करना है आपको इनिशियली। क्यों नेगलेक्ट करना है, रीजंस मैं आपको आगे बताऊंगा, रीजंस भी बहुत इजी है, बस कैसे याद रखना है आपको। देखिए ten raise to power minus three यहाँ पे दिया गया है, ten raise to power minus eight दिया गया है, ten raise to power minus thirteen दिया है। गैप कितने का बन रहा है आपके पास, ten raise to power minus five का। पीछे भी मैं करके आ चुका हूँ, ten raise to power minus five था तो हमने एक्स को नेगलेक्ट किया था, अपने दिमाग में यही रखिएगा हमेशा। गैप कितने का है, ten raise to power minus five का आपको दिख रहा है, यहाँ पर भी नेगलेक्ट इसको कर देना है। तो क्या करना है आपको, इन दोनों को नेगलेक्ट कर दीजिए, इसको एज एन वैल्यू आपको ले लेना है, ठीक है। इसका ट्रिक भी मैं एक, मेरे पास एक ट्रिक है इसका, poly that is multi stage ionization का, वो भी मैं आपको आगे बताऊंगा। तो हमने क्या किया यहाँ पे सिंपली y एंड z को नेगलेक्ट आउट कर दिया। यहाँ पे जैसे कि मैंने आपको बताया था x को भी नेगलेक्ट करेंगे क्योंकि इसके कंपैरिजन में x की वैल्यू जो है वो बहुत कम है, ठीक है। ये चीज़ क्लियर हुआ। x की वैल्यू मतलब बहुत जन को कन्फ्यूजन <laughs> रहती है, 0.3 की अगर हम बात करते हैं तो 0.0003 निकलेगा और इसके मुकाबले 0.1 ज़्यादा है तो उसको हमें लेना है, इसको नेगलेक्ट करना है, ठीक है। ये क्लियर हुआ। इसको अगर आप सॉल्व करते हो तो क्या निकलेगा, x इंटू एक्स क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर हो जाएगा, 0.1 equal to nine into ten raise to power minus three, समझ गए। सेम फॉर हम लोग सेकेंड इक्वेशन के लिए कर लेंगे जो हमने यहाँ पे सेकेंड आयोनाइजेशन कराया था उसका, ठीक है। तो ये क्या था हमारे पास, y प्लस आपको क्या मिलेगा यहाँ पे, X plus Y plus Z into Y divided by क्या था, एक्स माइनस वाई, ठीक है। इसकी वैल्यू आपको दे दी गई थी, के टू की वैल्यू, के ए टू की वैल्यू क्या थी, six point three into ten raised power minus eight, जो हमने वहाँ पे पुट ऑन कर दिया है। इसको सॉल्व करते हैं, जैसे कि मैंने आपको सिखाया, यहाँ पे नेग्लेक्ट किसको करोगे आप, इसको नेग्लेक्ट करोगे और यहाँ पे एक्स एंड वाई जेड को नेग्लेक्ट करोगे, जैसे कि हम पीछे कर चुके हैं। वही रीजन्स है जो मैं अभी आपको पीछे सिखा के आ चुका हूँ, ठीक है। Ten raised to power minus five वाला इसको सॉल्व करते हैं तो आपको एक्स इंटू वाई मिलेगा, एक्स इंटू वाई मिलेगा डिवाइडेड बाय एक्स, ठीक है। एक्स से एक्स कट जाएगा तो यहाँ पे वाई की वैल्यू डायरेक्ट आपको मिल गई, that is six point three into ten raised power minus eight. Next हम लोग बात कर लेते हैं थर्ड वन के लिए करते हैं। तो थर्ड वन के लिए क्या मिलेगा, into Z into X plus Y plus Z divided by Y minus Z. कैसे सॉल्व करोगे, यहाँ पे इन दोनों को नेग्लेक्ट कर दीजिए आप, ठीक है। यहाँ पे इसको नेग्लेक्ट करेंगे तो एक्स इंटू जेड हो जाएगा ये, समझ रहे हो, डिवाइडेड बाय वाई, और ये वैल्यू आपके पास दी गई है, ठीक है। इसको कैसे सॉल्व करोगे, इसको कैसे सॉल्व करोगे, यहाँ पे तो हमें एक्स की वैल्यू मिल गई, वाई की वैल्यू मिल गई, तो दोनों को पुट ऑन कर सकते हैं। ध्यान से देखिए, एक्स की वैल्यू आपके पास मिल चुकी है, वाई की वैल्यू पहले से ही मिल चुकी है, जस्ट हम ये हम लोग ऊपर सॉल्व करके आ चुके हैं। उनको पुट ऑन कर दीजिए वैल्यूज़ को, एंड जेड यहाँ पे फाइंड कर लीजिए। तो जेड की वैल्यू हमारे पास जो लास्ट में निकलेगी that is nine point four five into ten raised power minus nineteen. I hope यहाँ तक मैं क्लियर हूँ, आपको दिमाग में ये चीज़ें अच्छे से समझ चुके हैं। अब जैसे कि हमने लास्ट क्वेश्चन में किया था, क्या किया था हमने, ये जो हमारे z की वैल्यू मिली है that will be simple, x की वैल्यू हमें मिल गई, y की वैल्यू मिल गई एंड z की वैल्यू मिल गई। तीनों की वैल्यू हम क्यों फाइंड कर रहे थे, क्योंकि हमें H प्लस की कंसंट्रेशन की वैल्यू फाइंड करनी थी। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, तीनों को प्लस कर देना पड़ेगा, तभी आप H प्लस की कंसंट्रेशन फाइंड कर पाओगे। पिछले क्वेश्चन में हमने यही किया, तो H प्लस कंसंट्रेशन फाइंड करने के लिए तीनों को प्लस कर दीजिए। तीनों को प्लस करते हैं तो यहाँ पे हम इन दोनों की वैल्यूज़ नेग्लेक्ट कर सकते हैं। कैसे नेग्लेक्ट कर सकते हैं, ध्यान से सुनिए। अगर मैं बात करता हूँ, इसकी वैल्यू हमें निकली ten raised power minus two, ठीक है, इसकी वैल्यू निकलती है ten raised power minus eight minus nineteen. इसके मुकाबले ये बहुत पीछे है, जैसे कि इसमें समझिए वन आप ले रहे हो तो इसमें आप zero point zero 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 इतना अगर लेते हो तो ये एट दी एंड आपको मिलेगा वन ही। तो इसको हम नेग्लेक्ट कर सकते हैं, इसको हम नेग्लेक्ट कर सकते हैं। इसका मतलब एक चीज़ क्या पता चलता है, मेन जो इम्पोर्टेंट था जो आपको एक्स की वैल्यू ही थी, वही आपका एच प्लस कंसंट्रेशन निकाल सकता था। मैं आपको स्टार्टिंग में बोला मैं आपको एक ट्रिक दूंगा, तो ट्रिक याद रखिएगा, जब भी जब भी आपको मल्टी स्टेज दिया जाए तो जो ज़्यादा वैल्यूज़ होती है, जैसे कि यहाँ की x की वैल्यू सबसे ज़्यादा थी प्लस में, ठीक है, तो उसको एज एन एच प्लस की कंसंट्रेशन आपको समझ लेना है, इन दोनों को नेग्लेक्ट कर देना है, एच प्लस की कंसंट्रेशन समझ लेना है। बार बार हम लोग वाई जेड को वाई जेड को नेग्लेक्ट कर रहे थे, शायद आपको समझ में आ चुका होगा क्यों हम लोग कर रहे थे, क्योंकि एट दी एंड उनकी वैल्यूज़ बहुत छोटी थी, ठीक है। तो हमारे पास वैल्यू क्या निकली एच प्लस की, three into ten power minus two. अगर पी एच के फॉर्म में रखते हो आप लोग, जैसे कि मैं अभी पीछे करके आ चुका हूँ सेम चीज़ें, पी एच अगर आप निकालते हो तो आपका आंसर निकलेगा that is 1.52। I hope यहाँ तक मैं क्लियर हूँ। अगर आपको यहाँ तक समझ में आ चुका है तो आपको पीएच निकालने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। अब क्वेश्चंस आप इजीली टैकल आउट कर सकते हो। नेक्स्ट हम लोग बात कर लेते हैं सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट की, ठीक है। अब इससे भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, कन्फ्यूजन्स बहुत सारे स्टूडेंट्स को अभी भी रहता है, सिंपल सा टॉपिक है फिर भी कन्फ्यूजन रहता है इनको। देखिए क्वेश्चन कैसे दिया जाता है, देखिए given the K S P of P C L two, that is यहाँ पे कुछ वैल्यू दे दी गई है। अब ये जो है के एस पी की वैल्यू दी गई है, फाइंड द सॉल्युबिलिटी ऑफ, यहाँ पे दो चीज़ों की सॉल्युबिलिटी फाइंड करना है, मैं दोनों ले रहा हूँ क्योंकि अच्छे से आपको समझा सकूँ, ठीक है। अब यहाँ के सी एल दिया गया है 0.01 मोलर और 0.01 molar of P B N O three whole twice दिया गया है। इनिशियली हमें क्या दिया गया है P B C L two, इसको अगर आप सॉल्व करते हो तो क्या आपको निकलेगा P B plus two and C L minus two, ठीक है। तो ये आपको सिंपली जो दो मोल मिल रहा है, शायद मैंने आपको ट्रिक आप सॉल्युबिलिटी का के एस पी का सॉल्युबिलिटी का आप ट्रिक मेरे चैनल पे देख चुके होगे तो एक चीज़ पता चल चुका होगा, it always depends upon the stoichiometry. तो यहाँ पे एक दिया गया है तो ये इसको हम एज एन एस मानेंगे, कंसिडर करेंगे। यहाँ पे टू दिया गया है तो इसको हम कंसिडर करेंगे टू एस, ठीक है। क्लियर है यहाँ तक, आई होप क्लियर होगा, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं जिसको हमें सॉल्व करना है, ये तो हमारा स्टैंडर्ड हुआ, ठीक है। जिसको सॉल्व करने के लिए दिया गया है हमें के सी एल दिया गया है, तो के सी एल किस में डिसोशिएट होगा, के प्लस सी एल माइनस में, ठीक है। इन दोनों की वैल्यूज दी गई है। सिंपल सी बात है क्योंकि ये जो है that's an strong, that's an strong, ये फुल्ली आयोनाइज होगा, ठीक है। तो ये फुल्ली आयोनाइज होगा तो जितना 100% है पूरा आपको 100% मिल जाएगा, ठीक है। क्लियर। सेकंड की बात करते हैं, P B C L two जो आपको दिया गया था, कहाँ गया। अब ये P B C L two इसके कंपैरिजन में हम लोग कर रहे हैं, ठीक है। ध्यान से देखिए, इसके कंपैरिजन में अगर आप P B C L two करते हो, मतलब के सी एल दिया गया, हम फर्स्ट क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, सेकंड मत देखिए, इतना हम सॉल्व कर रहे हैं, ठीक है। तो इसके कंपैरिजन में P B C L two हम देखते हैं, तो P B C L two जैसे कि मैंने आपको सिखाया ऊपर जैसे हमने लिया था, साथ साथ में इसके साथ क्या प्लस हो जाएगा 0.01। क्यों ऐसा हमने किया, क्यों हमने किया? यहाँ पे हमने तो ये जो लिखा था वही मैंने यहाँ पे लिखा है, पर इसके साथ मैंने प्लस क्या कर दिया, 0.01। क्यों ऐसा हुआ? That is simply common ion effect. जो Cl यहाँ पे बन रहा था यहाँ पे भी वही Cl बन रहा है and that will add on, यहाँ पे ऐड ऑन हो जाएगा पहले Reaction में। तो आप सोचिए, एक बीकर आपने लिया है, उसमें PbCl2 लिया था और उसका सिंपल ऐसे निकल रहा था। देन हमने उसके अंदर KCl डाला, KCl में से आपका क्लोरीन जो है कॉमन आयन इफेक्ट बना रहा है, तो यहाँ कॉमन आयन इफेक्ट का जो वैल्यू था उसके अंदर प्लस हो गया क्योंकि एक ही सॉल्यूशन ऐड हो रहा है उसके अंदर। ठीक है, शायद यहाँ तक क्लियर होगा। ठीक है, जब एडिशन हो जाता है तो आपके वैल्यूज आप कैसे लिख सकते हो, सिंपली ऐसे लिख सकते हो। ये टू सी एल आपको दिया गया है, मतलब इसको सॉल्व करते हैं हम लोग, ध्यान से देखिए, इसको सॉल्व करते हैं। तो के एस पी की वैल्यू आपको दी गई थी पहले से ही सम के अंदर, that is four into ten power minus twelve. अगर मैं इसको सी एल को ले लेता हूँ और सिंपल एस को ले लेता हूँ, ये जो वैल्यूज़ हमारे पास थी, तो ये जो टू रहता है उसको पावर में डाल दिया जाता है। ठीक है, याद रखिएगा इस चीज़ को। इसको अगर हम लोग वैल्यूज़ रख लेते हैं, इसको सॉल्व करते हो तो आपके पास क्या निकलेगा, ये निकलेगा। यहाँ पे हमने क्या किया, टू एस जो था उसको नेगलेक्ट आउट कर दिया है। रीज़न याद रखना हमेशा, नेगलेक्ट क्यों कर रहे हैं हम लोग उसको, क्योंकि उसकी वैल्यू जो है वो हमेशा कम होगी। कॉमन आयन इफेक्ट जब भी फॉर्मेशन हो रहा है तो इतना याद रखिएगा कि जब Cl की फॉर्मेशन हम लोग कर रहे हैं तो यहाँ पे जो Cl की कॉमन आयन इफेक्ट हो रहा है उसकी वैल्यू जो है वो कम हो रही है। कंफ्यूजन हो सकता है, मैं यहाँ पे जान सकता हूँ स्टूडेंट्स को कंफ्यूजन होता है कॉमन आयन इफेक्ट रिलेटेड। एक ट्रिक बनी हुई है मेरे चैनल पे, प्लीज़ उसको जाके के एस पी करके है ट्रिक, जाके उसको ज़रूर देख लेना, शायद वहाँ पे क्लियरिटी आपको अच्छे से मिल जाएगी। ठीक है, इसका सॉल्यूशन आप करते हो तो यहाँ पे S की वैल्यू आपको जो मिलती है that is four into ten power minus eight mole per litre. ठीक है, यही चीज़ अगर हम लोग सेकेंड वन के लिए करते हैं तो हमें जो डिसोशिएट करोगे उसको, जो हमें सेकेंड वन दिया गया था P B N O three whole twice, तो वो कैसे बनेगा, P B plus two and two N O three minus में कन्वर्ट होगा। स्टैंडर्ड हमारे पास क्या है, इनिशियली ये किस में हो रहा है, देखिए ये इतने में हो रहा है, ये आपका वन है दैट इज़ एस और ये टू एस है। एस की वैल्यू यहाँ पे दी दी गई है, समझ लीजिए मोलर आपको कितना लेना है, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन इसका भी दिया गया है, तो यहाँ पे हम ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन ले रहे हैं और इसको two into zero point zero one ले रहे हैं। ठीक है, क्लियरिटी यहाँ पे होगी शायद आपको। P B C L two की हम बात कर लेते हैं, डिसोसिएशन आपने कर दिया है P B C L two क्योंकि स्टैंडर्ड उसमें ही हम लोग कर रहे हैं। अब ये भूल जाइए, हमने उसको सॉल्व कर लिया, हम सेकेंड वन देख रहे हैं। ठीक है, तो P B C L two उसका स्टैंडर्ड तो आपको पता ही होगा, सिंपली जो हमने किया था। वैल्यूज़ रखने की ट्राई करते हैं, के एस पी क्या हो जाएगा, के एस पी वैल्यू आपको दे दी गई थी, तो कैसे सॉल्व करोगे, that is two S square plus क्या निकलेगा, S plus zero point zero one. क्यों, वही जैसे कि अभी पीछे हम सॉल्व करके आ चुके हैं।
इसका आप सॉल्यूशन करते हो, सॉल्यूशन करने के बाद यहाँ पे आपको एस की वैल्यू जो है इजीली मिल जाएगी and that will be S is equal to ten raised power minus five. Last हम लोग देख लेते हैं दैट इज बफर सॉल्यूशन। यहाँ आपको क्लियरिटी नहीं मिली होगी, प्लीज़ के एस पी की डायरेक्ट ट्रिक वाली वैल्यू देख लीजिए, मतलब वीडियो देख लीजिए, आपको वो अच्छे से समझ में आ जाएगी। बफर की हम लोग बात करते हैं, बफर से रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछा जाता है, तो मैं पहले समझा देता हूँ बफर क्या होता है एंड देन उसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं। एक क्वेश्चन मैंने आपके लिए निकाला हुआ है, वो क्वेश्चन के ऊपर हम लोग डिटेल में बात करेंगे। That will be the last point जो हम इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे, ठीक है। बफर, ओके, बफर जो होता है मैं यहाँ एसिड के लिए बता रहा हूँ, ऐसे ही बेस, बेस के लिए भी बफर बनाया जा सकता है। एसिड के लिए हम निकाल लेते हैं तो बेस का मैं आपको इजीली समझा दूंगा। यहाँ सोचिए ये आपको एसिड दिया गया है, ठीक है, इसका बेस दिया, मतलब इसका ही कंजुगेट एसिड कंजुगेट बेस दोनों दिए गए। इन शॉर्ट आप याद रखिएगा ये सिंपली बफर आपको दिया गया है। इसका कंसंट्रेशन हम लोग समझते हैं सी वन और इसका कंसंट्रेशन हम समझते हैं सी टू, ठीक है। नंबर ऑफ मोल्स की बात करो तो इसका मोल नंबर है ए, इसका मोल नंबर है बी, ऐसा आप सोच लीजिए। यहाँ C S three C double O जो है दैट इज एसिटिक एसिड, ये डिसोशिएट किस में होता है, C S three C double O minus में और एच प्लस में होता है, ऐसा आपको समझना है, ठीक है। एट इनिशियल इसकी कंसंट्रेशन हमें पहले से ही पता थी, क्या पता थी, that is C S three ion की जो थी दैट इज सी वन और इसकी वैल्यू क्या थी C two. At time T is equal to T हमारे पास क्या हो जाएगा, आप समझिए कि आप क्या कर रहे हो, एक्स बना रहे हो, इसमें भी एक्स प्लस कर रहे हो, एक्स बन रहा है आपके पास, तो किसमें से बन रहा है, इसमें से बन रहा है, तो इसमें से एक्स माइनस कर दीजिए। तो यहाँ सी वन पहले से ही था, उसमें दोनों में एक्स आपने प्लस किया, यहाँ से एक्स को माइनस किया, समझ गए ये चीज़। नेक्स्ट हम लोग बात कर लेते हैं डेट इज के ए की। अब के ए निकालना है, क्यों के ए निकालना है, लॉजिक वही आना चाहिए क्योंकि ये हमने एसिड लिया है। के ए कैसे सॉल्व करोगे इसके लिए, that is product upon reactant कर दीजिए। तो ये आपके पास प्रोडक्ट थे, ये आपका रिएक्टेंट था। अगर इसको सॉल्व करते हो तो यहाँ पे जो है एक्स, एक्स की वैल्यू जो है कट जाएंगी, ठीक है। विथ रिस्पेक्ट टू दैट हमें जो, क्योंकि सी वन और सी की सी टू के लिए निकालना है, तो यहाँ पे एक्स एक्स की वैल्यू जो थी वो वैल्यू जो होती है बहुत कम होती है, जो चेंजेस हो रहे हैं इसके लिए हमें उसको नेग्लेक्ट कर देना पड़ता है। तो आपके पास क्या मिलेगा, that is C one upon C two into X मिलेगा, ठीक है, दैट इज के ए। अगर इसको सॉल्व करता हूँ, मुझे एक्स की वैल्यू अगर निकालता हूँ मैं यहाँ पे, तो क्या मिल जाएगा, X is equal to C two into C one into K A. समझ गए, इतना क्लियर है, आई होप क्लियर होगा। अब बोथ साइड हम लोग लॉक कर देते हैं, बोथ साइड, बोथ साइड अगर आप लॉग से माइनस करते हो, मतलब लॉग रख देते हो, तो क्या हो जाता है, ध्यान से देखिए, बोथ साइड हम लोग माइनस लॉग से मल्टीप्लाई करते हैं, तो ये क्या बन जाएगा, माइनस लॉग एक्स बन जाएगा, और ये क्या हो जाएगा, minus log of C two upon C one into K A, ठीक है, क्लियर है यहाँ पे। माइनस लॉग एक्स, एक्स मतलब क्या है यहाँ पे, ध्यान से देखिए एच प्लस है, मतलब ये क्या हो जाएगा, minus log of H plus, ठीक है। इसको सॉल्व करते हो तो minus log of C two minus ये प्लस हो जाएगा लॉग ऑफ सी वन, और ये क्या हो जाएगा, minus log of K A. I hope यहाँ तक क्लियर है। Minus log of H plus क्या होता है, डेट इज पी एच होता है। इन दोनों का सॉल्यूशन करते हो लॉग के लिए तो आपको क्या मिलेगा, log C one upon C two, और प्लस ये क्या होता है, माइनस लॉग की ए क्या होता है, that is P K A. I hope यहाँ तक क्लियर हो चुका है। अब हमारे पास जो सी वन और सी टू था वो क्या था, सी वन था डेट इज सॉल्ट, और दूसरा जो था वो था एसिड। तो सी वन था सॉल्ट, ये था आपके पास एसिड। तो हमारे पास जो फाइनल फॉर्मूला मिला है that is for pH. ये आपको हमेशा याद रखना है फॉर बफर। यही चीज़ अगर हम लोग बेस के लिए निकालोगे, अगर आप जैसे कि मैंने यहाँ पे एसिड के लिए लिया था, अगर आप बेस के लिए निकालोगे तो बेस के लिए आपका फॉर्मूला मिलेगा that is P O H is equal to, changes कहाँ पे होंगे, एसिड की जगह पे बेस हो जाएगा, पी के ए की जगह पे पी के बी हो जाएगा, पी एच की जगह पे पी ओ एच हो जाएगा, और सिंपल वैसे का वैसा ही फॉर्मूला है। अब एक क्वेश्चन सॉल्व करने की ट्राई करते हैं और ये फॉर्मूला को हम लोग यूज़ करने की ट्राई करते हैं कि कैसे आप सॉल्व कर सकते हो क्वेश्चंस इसके थ्रू। क्वेश्चन देखिए, find the pH of solution if 2 moles of HCl is added to 10 moles of CH3COOH present with 10 moles of that ion. तो इसका ही आयन दिया गया, समझिए इन शॉर्ट ये एसिड दिया गया है, ठीक है, ये बफर दिया गया है आपको, इसकी वैल्यू पी के की वैल्यू आपको पहले से ही क्वेश्चन में दे दी गई है। सॉल्व करने की ट्राई करते हैं। अब ये जो आपको दिया गया है आयन, सोचिए C S three C double O minus, हाँ C S three C double O minus, जब वो एच प्लस के कंसंट्रेशन में आएगी, जब वो एच प्लस के कंसंट्रेशन में आएगी तो आपको क्या मिलेगा, ये इसके साथ आ जाएगा that is C S three C double O H. और यहाँ पे हम सी एल क्यों नहीं ले रहे हैं, सी एल जो होता है उसको हम यहाँ पे आपको सी एल को नेग्लेक्ट करना है, डेट इज स्पेक्टेटर आयन, वो कभी भी सॉल्यूशन मतलब आपको लेना नहीं होता है, उसको भूल जाइए, ठीक है। तो हमें क्या लेना है, सिंपल सा ये चीज़ें हमें लेनी थी, इसकी वैल्यूज दी गई थी। देखिए एसिड के लिए आपको दे दिया गया था 10 मोल्स, ठीक है, एच सी एल के लिए आपको 2 मोल्स दे दिया गया था, और नॉर्मल एसिड जो था दैट इज फॉर सॉल्ट, ये आपको दे दिया गया था 10 मोल, ठीक है, सिंपल सा है। सॉल्व करने के बाद ट्राई करते हैं, time T is equal to T क्या होगा, हम सोचते हैं कि एक्स मोल बनता है, ठीक है, एक्स मोल बनता है ऐसा हम सोच लेते हैं, तो इसमें से एक्स एक्स को माइनस कर दीजिए। बेसिक कंसेप्ट समझ में आया ये चीज़। अब ध्यान से देखिएगा, एक चीज़ हमेशा याद रखिए, अगर मैं इसको लेता हूँ, ठीक है, टू माइनस एक्स को, तो कैसे लिखोगे आप? Two minus x is equal to zero और x is equal to two, तो यहाँ पे x की वैल्यू हमें क्या मिल जाती है, टू। अब क्वेश्चन आपके दिमाग में आ सकता है कि भैया हमने यहाँ x को वैल्यू टू फाइंड करने के लिए हमने डायरेक्टली ये ले लिया, हमने ये क्यों नहीं लिया? यहाँ पे भी आप कर सकते थे ना, ten minus x is equal to zero, तो x की वैल्यू टेन, ऐसा कर सकते थे ना। चलिए वही आपका सोचते हैं आपके हिसाब से x की वैल्यू मैं टेन निकाल लेता हूँ, तो टेन माइनस टेन क्या हो जाएगा, यहाँ पे ज़ीरो हो जाएगा। टू माइनस टेन करोगे तो क्या माइनस एट निकलेगा, माइनस एट कभी सॉल्यूशन में नहीं लिया जाता, ठीक है। तो यहाँ पे लिमिटिंग रिएजेंट कौन बनेगा, limiting reagent will be this one, और इसीलिए हमने सॉल्यूशन इसके लिए किया है। ये ट्रिक है लिमिटिंग रिएजेंट का फाइंड करने का, मैंने शायद आपको समझाया भी होगा, उसके रिलेटेड भी ट्रिक पहले से ही चैनल पे अवेलेबल है, ठीक है। तो हमें यहाँ x की वैल्यू टू मिल जाती है। अगर x की वैल्यू टू और पुट ऑन कर लेते हो तो ये क्या बन जाएगा आपका ज़ीरो, ये क्या बन जाएगा एट, और ये क्या बन जाएगा आपका ट्वेल्व। आई होप यहाँ तक मैं क्लियर हूँ। ओके, नेक्स्ट हम लोग बात कर लेते हैं पीएच सॉल्व करने के लिए। अब पीएच सॉल्व करने के लिए क्यों हम पीएच निकाल रहे हैं, क्योंकि एसिड दिया गया है, तो दिमाग में रखिएगा। एंड पीएच सॉल्व करने के लिए आपके पास फॉर्मूला था ये, that is salt upon acid. याद रखिएगा log salt upon acid, log हमने किया। सॉल्ट क्या था हमारे पास यहाँ पे, ये सॉल्ट है जो नेगेटिव में दिख रहा है आपको, तो एट है इसकी वैल्यू। एसिड क्या दिया गई है ट्वेल्व, तो हमने डिवाइड बाय ट्वेल्व कर लिया। याद रखिएगा डेट इज ऑलवेज कंसंट्रेशन, ये कंसंट्रेशन होती है, शायद सी वन सी टू देख के समझ में आ रहा होगा आपको। तो ये कंसंट्रेशन हमेशा क्या होता है, मोल अपॉन वॉल्यूम होता है। ये जो हमें दिया गया था एट एंड ट्वेल्व, वो क्या था, मोल था, वॉल्यूम हमें नहीं पता, तो डिवाइड बाय वी वी कर दीजिए, वी वी कट जाएगा तो हमें एट दी एंड वही मिल जाएगा, ठीक है। प्लस क्या करना है आपको, पी के, पी के ए की वैल्यू आपको क्वेश्चन में दे दी गई थी फोर पॉइंट सेवन फोर, ठीक है। इसको हम सॉल्व करते हैं, लॉग ऑफ ये क्या हो जाएगा, इसको आप सॉल्व करोगे तो टू अपॉन थ्री बन जाएगा फोर पॉइंट सेवन फोर। अगर आप इसको मैं सॉल्व करता हूँ सिंपली तो four point seven four, log of two क्या होता है ज़ीरो पॉइंट थ्री ज़ीरो वन, तो ये समझिए पॉइंट थ्री और इसका हो जाएगा लॉग ऑफ टू हमने ये लिखा, लॉग ऑफ थ्री अगर सॉल्व करते हो तो ज़ीरो पॉइंट फोर एट निकलता है। इसको हम सॉल्यूशन कर लेते हैं तो पीएच की वैल्यू क्या निकलेगी आपको four point five six. I hope मैंने यहाँ पे बहुत सारे पॉइंट्स क्लियर आउट कराने की ट्राई की होंगी। एक बार हम लोग ओवरव्यू ले लेते हैं हमने क्या क्या डिस्कस किया है इस पूरे वीडियो के अंदर। तो फर्स्ट मैंने आपको बताया एसिड बेस equllibrium के कैसे सॉल्यूशंस आप पीएच के कर सकते हो, वो चीज़ें हमने क्लियर आउट।
देन हमने देख लिया multi stage ionization. Multi stage ionization simple सा बेसिक कैसे सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। पॉलीएटॉमिक एसिड आपको दिया होगा तो कैसे सॉल्यूशंस आपको निकाल लेना है वो भी हमने देख लिया डिटेल में। सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट के भी दो प्रोडक्ट मैंने आपको करके बता दिया, इसका ट्रिक आप देख सकते हो चैनल पे पहले से ही अवेलेबल है। एंड देन बफर सॉल्यूशन कैसे सॉल्व करना है उसका फॉर्मूला डेरिवेशन मैंने करके बताया, एंड क्वेश्चंस को कैसे टैकल करना है वो भी चीज़ें हमने देख लिया। आई होप वीडियो आपको पसंद आई होगी। चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। Get a reaction नाम से हमारा Telegram चैनल है, आप वहाँ पे भी ज्वाइन हो सकते हो। Hand written note, daily question, PDF और बहुत सारी चीज़ें वहाँ पे अवेलेबल रहती हैं। चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, show your support and video को जरूर लाइक कर दीजिएगा। Thank you, thank you so much.